हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। इसका नाम आपको स्क्रीन पे दिख रहा है the ZORAWAR CLASSES। ठीक, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी हिंदी की एक सीरीज जिसमें हम लोग पूरा मिसलेनियस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आप अपने स्क्रीन पे आज का पहला क्वेश्चन देख रहे हैं। लिखा हुआ है, मैं खाना अपने आप बना लूंगा। ठीक है, एक वाक्य लिखा हुआ है, मैं खाना अपने आप बना लूंगा। ठीक है, क्वेश्चन इसके बारे में पूछा गया है कि वाक्य में कौन सा सर्वनाम है। ठीक है, सर्वनाम के बारे में यहाँ पूछा जा रहा है। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं कि सर्वनाम क्या होता है। ठीक, तो सर्वनाम को अगर आप अलग करें, ठीक है, इसको आप दो भागों में तोड़ेंगे तो आपको मिलेगा सर्व और नाम। ठीक है, इस तरीके से अगर हम तोड़ ले तो हमें सर्व और नाम मिलेगा। यानी कि सर्व का मतलब होता है सभी, ठीक है, सभी, और नाम मतलब नाम ही होता है। ठीक है, यानी कि उन शब्दों को हम यहाँ सर्वनाम कहते हैं जो सभी के नाम के लिए प्रयोग होता है। ठीक, जैसे जो आपका नाम होगा वो पर्सनली आपको बुलाया जाएगा। ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे शब्द आते हैं जिनको हम सबके लिए जनरली यूज करते हैं। ठीक, जैसे कि आप बोलते हैं वह, बोलते हैं किसी भी लड़के के लिए अगर या किसी लड़की के लिए आप बात कर रहे हैं तो बोलते हैं वह, उसने, उसका। ठीक है, तो वो पर्सनली किसी एक के लिए नहीं बोला जाता है, जिसके बारे में हम बात करते हैं, जिससे हम बात करते हैं, ठीक है, उसके लिए जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। और सर्वनाम का एक शाब्दिक अर्थ जो होता है वो होता है सभी का नाम। क्या होता है? सभी का नाम। ठीक है, तो आप लोग को पता है कि जो हमारे सर्वनाम है, सर्वनाम के टोटल कितने भेद हैं? तो छह भेद हम पढ़ते हैं सर्वनाम के। ठीक, जिसमें से आज हमारे सामने ये चार ऑप्शन जो दिया है, चार तो आप देख ही रहे हैं, तो हम इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बस आज हम कर, कर रहे हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन में पूछा है कि मैं खाना अपने आप ही बना लूंगा। तो आप लोग को पता होगा कि निजवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निश्चयवाचक सर्वनाम क्या-क्या होते हैं। ठीक है, जैसे निजवाचक क्या होगा? निजवाचक जो हम स्वयं के लिए जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उनको हम निजवाचक में रखते हैं। प्रश्नवाचक क्या होता है? जिसमें कह सकते हैं कि जिन शब्दों के माध्यम से हम कोई प्रश्न पूछते हैं, जैसे क्या, कैसे, कौन। ठीक है, क्या, कैसे, कौन, ये सारे चीज होते हैं और साथ में हमारा क्या हो, क्वेश्चन मार्क हो, ये हमारे क्या हो जाते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। तो संबंधवाचक सर्वनाम में क्या होता है कि वो जोड़ने का काम करते हैं। निश्चयवाचक में वो वाक्य को एक निश्चित कह सकते हैं कि एक निश्चित सेंस देते हैं, जैसे यह वह होता है, ठीक है, यह वह होता है, ये वे होते हैं, ठीक। तो ये निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। लेकिन ये आप अगर ध्यान दें तो यहाँ पर अपने आप शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। क्या प्रयोग किया गया है? अपने आप शब्द का प्रयोग किया गया है। अभी मैं आपसे बोली हूँ कि निजवाचक सर्वनाम में क्या होता है कि जिन शब्दों का प्रयोग हम अपने लिए करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? निजवाचक सर्वनाम बोलते हैं, ठीक है। या आप सिंपली इसको इस तरीके से देखते हैं कि आप बोलते हैं ना ये मेरा निजी मामला है, ठीक है, निजी बोलते हैं ना, निजी कहने का मतलब क्या होता है? पर्सनल, ठीक है। तो पर्सनल चीजें जो होती हैं वो निजवाचक में आ जाएँगी। यहाँ पे एक शब्द से हम रखेंगे, रिलेट करेंगे, तो अपने आप जो होगा वो कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? वो निजवाचक सर्वनाम में आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, पुत्र शोक। पुत्र शोक शब्द का सही समास विग्रह है। पुत्र शोक का सही समास विग्रह है, ठीक है। अगर आप लोग को पता हो, ठीक है, अगर आप लोगों को पता हो तो पुत्र शोक का मतलब एक सिंपल सा समझिए कि शोक का क्या, शोक का क्या मतलब होता है? दुखी होना, ठीक है। शोक का क्या मतलब होता है? दुखी होना। तो पुत्र शोक का क्या मतलब होगा? आप इसको जब डिफाइन करेंगे, समास विग्रह आप पढ़ेंगे, इसको आप डिफाइन करेंगे तो इसको जब हम तोड़ते हैं तो होता है पुत्र के लिए शोक, ठीक है, पुत्र के लिए शोक, ठीक, ठीक, पुत्र के लिए शोक। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पुत्र के लिए शोक, ठीक। आप लोग समास विग्रह पढ़े होंगे, समास विग्रह के बारे में आपको डिटेल में पता होगा, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। लेकिन उसके पहले आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि समास कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे समास कितने प्रकार के होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है अलंकार से संबंधित, ठीक है। अलंकार आप लोगों को पता होगा अलंकार किसे कहते हैं, ठीक। देखिए अलंकार का अगर हम एक सिंपल अर्थ लें, अलंकार का अगर एक हम सिंपल अर्थ दे ले तो अलंकार का मतलब होता है आभूषण। क्या होता है? आभूषण। आभूषण ना समझ में आए तो आप इसको गहना कह सकते हैं, ज्वेलरी कह सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता होगा कि आप एक सामाजिक तौर पे अगर इसको लें तो अलंकार का प्रयोग हम क्यों करते हैं? अलंकार का प्रयोग हम करते हैं खुद को सुंदर दिखाने के लिए, ठीक है। खुद को सुंदर दिखाने के लिए हम अलंकार का प्रयोग करते हैं। लेकिन काव्य में क्या होता है, काव्य में क्या होता है या हम कह सकते हैं कि साहित्य में क्या होता है, साहित्य को सुंदर दिखाने के लिए, साहित्य को सुंदर दिखाने के लिए शब्दों के माध्यम से इसमें जो सुंदरता लाई जाती है उसे क्या कहा जाता है? अलंकार कहा जाता है, ठीक है।
आपको पता होगा जनरली कि जब आप कोई पोयम पढ़िए, ठीक है, कोई कविता पढ़िए, तो आपको कभी-कभी फील होता होगा, या आप कोई ऐसा कोई शायर शायरी सुनिए, ठीक है, किसी शायर को सुनिए, तो कुछ वो जब सेंटेंस बोल देता है ना, तो आपको लगता है हाँ ये बात सही कह रहा है, ठीक है, आप उसको फील करना शुरू कर देते हैं। तो फील जब करते हैं तो वही उसकी एक कला होती है, वो कला होती है, उसको बोलने का एक तरीका होता है, ठीक है, जो उसके काव्य में एक नया जान डाल देता है, उसके काव्य को घुमा फिरा के कह सकते हैं कि बहुत ही सुंदर प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, ठीक है, अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। तो अलंकार को अगर हम तोड़ें, ठीक है, तो अलंकार दो शब्दों से मिलकर के बनता है। कौन कौन सा? पहला होता है अलम और दूसरा क्या होता है कार, ठीक है, अलम प्लस कार हम कह सकते हैं। तो अलमकार से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। बाद में जब आगे इसको हम ऐड करेंगे, जोड़ेंगे, तो ये जो जो हलंत वाला म है इसका क्या हो जाता है, बिंदी हो जाता है, ठीक है, बिंदी के रूप में ये आ जाता है ल के ऊपर, और फिर ये कार शब्द हम जोड़ देते हैं, तो इस तरीके से अलंकार बन जाता है। तो उपसर्ग पूछा गया है, तो उपसर्ग आपको पता होगा कि उपसर्ग पहले लगता है, ठीक है, किसी भी शब्द के पहले जुड़ता है और शब्दों के साथ जुड़ करके वो उसको क्या कर देता है, बदल देता है। तो इस तरीके से जो हमारा ये क्वेश्चन है उसका आंसर कौन सा सही होगा, आंसर डी सही होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अक प्रत्यय से युक्त नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पे बात कही जा रही है अक प्रत्यय की। अक प्रत्यय, उपसर्ग आप लोगों को बताएँ, उपसर्ग क्या होता है, किसी शब्द के आगे जुड़ता है, किसी शब्द के आगे जुड़ता है, आगे जुड़ता है, ठीक है। और क्या होता है प्रत्यय? प्रत्यय होता है कि किसी शब्द के पीछे जुड़ता है, किसी शब्द के पीछे जुड़ता है, पीछे जुड़ता है, ठीक है। और जब वो किसी शब्द के आगे उपसर्ग जुड़ेगा तो उसके अर्थ में परिवर्तन करेगा, और प्रत्यय किसी शब्द के पीछे जुड़ेगा तो उसके अर्थ में भी परिवर्तन हो जाता है। जैसे प्रत्यय में एक हम आपको बता रहे हैं, मूल धातु होता है लिख, ठीक है, ये क्या हो गया, ये मूल धातु हो गया, मूल धातु हो गया। और इसको जब आप आई प्रत्यय से जोड़ देंगे, ठीक है, आई प्रत्यय से जोड़ देंगे तो इसका हो जाता है लिखाई। क्या हो जाएगा, लिखाई, ठीक है। देखिए मूल धातु में हमने आई प्रत्यय जोड़ा और लिखाई हो गया। इसी तरीके से हम एक उपसर्ग के लिए आपको एग्जाम्पल बता देते हैं। जैसे एक शब्द हमने लिया प्रसिद्ध, ठीक है, प्रसिद्ध।
और उस, इसके सामने हम एक सु उपसर्ग जोड़ देंगे। तो सु उपसर्ग जोड़ने से क्या हो जाता है? सुप्रसिद्ध हो जाता है। सु जोड़ दिए, सुप्रसिद्ध हो गया, ठीक है। सु का मतलब हो जाता है कि किसी अच्छे काम के लिए, ठीक है, या सुंदर कह सकते हैं, ठीक। तो सुप्रसिद्ध कहने से मतलब क्या हो गया कि अच्छे काम के लिए प्रसिद्ध। अब देखिए प्रसिद्ध तो है, लेकिन उसके अर्थ में पूरी तरीके से क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। प्रसिद्ध होने का मतलब जनरली आपको लोग जानते हैं, सुप्रसिद्ध मतलब किसी अच्छे काम के लिए जानते हैं। और अगर हम कु इसके सामने जोड़ दे, सु की तरह हम अगर प्रसिद्ध के आगे कु शब्द जोड़, कु प्रत्यय सॉरी कु उपसर्ग जोड़ दे तो क्या हो जाएगा, कुप्रसिद्ध हो जाएगा, यानी कि खराब काम के लिए लोग आपको जानते हैं, ठीक है। तो ये उपसर्ग और प्रत्यय में होता है। अब आप इस प्रत्यय वाले एग्जाम्पल के ऊपर नोटिस करिए, मैंने आपको बताया कि हम आई प्रत्यय जोड़े हैं। क्या जोड़े हैं? आई प्रत्यय। आप हिंदी पढ़ेंगे, आप जब स्वर पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि जो मात्रा होता है, वैसे जनरली जो अ होता है ना, वो सभी व्यंजनों के साथ लगा रहता है, ठीक। लेकिन जब हम आ देखेंगे तो इसका जो मात्रा होता है ये वाला, हम लोग एक जो खड़ी लाइन खींचते हैं, ये क्या होता है कि वो जा करके जिस शब्द के साथ कह सकते हैं या जिस अक्षर के साथ जुड़ेगा उसमें वो मात्रा दिखने लगता है। लेकिन यहाँ पे तो हमसे अक की बात कह रहा, कह रहा है, ठीक है, मतलब अ में हमें कोई मात्रा इस तरह से नहीं दिखाना है, ठीक। तो आप जनरली देखिए यहाँ पे अगर आप पीछे जोड़ेंगे तो आ का मात्रा आना चाहिए, नहीं है आ का मात्रा, यहाँ पर भी आ का मात्रा नहीं है। यहाँ पर आप देखिए अगर, ठीक है, देखिए यहाँ पर अगर आप देखिए तो यहाँ पर आपको एक आ का मात्रा मिला। जैसे हम इसका मूल अगर हम देखें तो तैराक का अगर हम मूल शब्द देखें या मूल धातु जिसको हम कहते हैं तो वो हो जाएगा तैर, ठीक है। और इसमें अक आप अगर जोड़ेंगे तो ये तैरक होगा, ठीक है, तैराक नहीं होगा। लेकिन जब इसमें आक, आक जोड़ेंगे तब ये होगा तैराक, तो ये हो जा रहा है तैराक, यानी कि यहाँ पर हम जोड़े क्या है, आक जोड़े हैं ना, तो इस तरीके से इसमें अक जोड़ने के लिए कह रहा था, तो इस तरीके से हम देखें तो हमारा ये सी वाला आंसर जो है इसमें अक प्रत्यय नहीं प्रयुक्त हुआ है, बल्कि कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ, आक प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। पालक में भी अक ही जुड़ा है, पाल, और देखिए इसका मूल धातु होता है पाल, ठीक है, और इसमें अक आप जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, पालक हो जाएगा, क्योंकि अ ल में आकर के मिल गया है, ठीक है, पालक हो गया, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उंगली का तद्भव रूप है, उंगली का तद्भव रूप, ठीक। देखिए तत्सम, तत्सम, और क्या पढ़ते हैं आप? तद्भव पढ़ते हैं। तत्सम पढ़ते हैं, तद्भव पढ़ते हैं। तत्सम क्या होता है अब देखते हैं। तो तत्सम होता है, देखिए अगर आप इसको, इस शब्द को तोड़ेंगे तो होगा तत् प्लस सम। क्या होता है? तत् प्लस सम। तत् मतलब होता है उसके और सम मतलब होता है समान, ठीक है, उसके समान, ठीक है, उसके समान, तो उसके समान वही हो सकता है, ठीक है। यानी कि तत्सम हम उन शब्दों को कहते हैं जो संस्कृत से हमने डायरेक्ट ले लिया है, ठीक है, डायरेक्ट ले लिया उनको हम तत्सम शब्द कहते हैं। तद्भव शब्द हम किसे कहते हैं? जो शब्द संस्कृत का तो है, संस्कृत का तो है, लेकिन इसका क्या हो गया है, इसका एक तरीके से कह सकते हैं परिमार्जन हो गया है, ये भाषा टूटते टूटते कहाँ आ गई है, हिंदी में कन्वर्ट हो गई है। किसमें कन्वर्ट हो गई है? हिंदी में कन्वर्ट हो गई है। ऐसा माना जाता है कि जो भाषा की उत्पत्ति है, ठीक है, भाषा की, हिंदी भाषा की जो उत्पत्ति है वो कहाँ से हुई है, वो संस्कृत से मानी जाती है, ठीक है। तो संस्कृत से धीरे धीरे पाली अपभ्रंश ऐसे आप देखेंगे तो वो शब्द धीरे धीरे टूटते टूटते क्या हो गए, हिंदी में कन्वर्ट हो गए। एक चीज कहा जाता है, बहुत ही ये फेमस कोटेशन है किसी का, कि जो भाषा होता है ना वो हमेशा सरलता का अनुसरण करता है, मतलब कठिन से सरल की तरफ जाएगा। संस्कृत आप देखेंगे तो पहले बहुत कठिन था, लेकिन धीरे धीरे ये टूटता गया, पाल अपभ्रंश औहट ऐसे होते होते वो कहाँ पर आ गया, हिंदी में आ गया, ठीक है। हिंदी बहुत सरल है, अब हिंदी को देखेंगे तो ये और भी टूटता जा रहा है। आप किसी भी सेंटेंस को गूगल करेंगे तो उसकी जो हिंदी आपको मिलेगी ना वो बहुत टफ होती है, लेकिन जनरली हम देखते हैं जो हम हिंदी बोलते हैं वो थोड़ी इजी होती है, ठीक है। यानी कि अब हमारे माध्यम से धीरे-धीरे हिंदी और भी सरल होती जा रही है, ठीक है। तो देखिए तद्भव का मतलब हम क्या बताएँ हैं, तद्भव का मतलब होता है संस्कृत से उत्पन्न, ठीक है, संस्कृत से उत्पन्न, उससे उत्पन्न, जिस उससे मतलब हम संस्कृत से ही लेते हैं, ठीक है, उससे उत्पन्न, तो उत्पन्न हुआ है तो कुछ ना कुछ उसमें अंतर होगा। तो अंगुली का जो तद्भव होता है, अंगुली का जो तद्भव होता है वो क्या होता है हम बताएंगे आप लोगों को, लेकिन उसके पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, कमेंट बॉक्स में हमको आप लोग ये बताइए कि अग्नि और इसके साथ साथ पुष्प, इन दोनों का तद्भव क्या होता है। तो देखिए अंगुली शब्द का जो तद्भव होगा वो क्या होगा, ए वाला इसका आंसर सही होगा, अंगूरी सही होता है, ठीक है। हमको पता है कि आप लोग को कंफ्यूजन हो रहा होगा कि अंगूरी सही होगा या उंगली सही होगा, ठीक है, लेकिन ये उंगली सही नहीं होता है। सही क्या होता है, अंगुली शब्द का तद्भव जो है वो अंगूरी होता है। ये जनरली हमारे यहाँ जो भोजपुरी लोग बोलते हैं, ठीक है, भोजपुरी में ये बोला जाता है, अंगूरी होता है, ठीक है। जैसे आप लोग को पता होगा कि लोग बोलते हैं गंवार, आप लोग सुने हैं गंवार, गंवार क्या होता है? गंवार का मतलब लोग आजकल ये समझते हैं कि अनपढ़, ठीक है, अनपढ़ लोग समझते हैं, लेकिन वास्तविक रूप से ये अनपढ़ से रिलेट नहीं करता है। गंवार का जो होता है गंवार का जो तत्सम होता है वो होता है ग्रामीण। क्या होता है? ग्रामीण। ग्रामीण मतलब हम किसको कहते हैं? जो गांव से आया हो, ठीक है, जो गांव से संबंध रखता हो। तो ग्रामीण से ही गंवार बना है, लेकिन इसका लोग अर्थ समझने लगते हैं अनपढ़, ठीक है, जो कि गलत है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कौन सा सही होगा? आंसर ए वाला हमारा सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पाश्चात्य का विलोम होगा। निम्नलिखित में से पाश्चात्य का विलोम होगा। देखिए पाश्चात्य का मतलब आप समझिए कि पाश्चात्य किसको कहते हैं? पश्चिमी देश से रिलेटेड, ठीक है। पाश्चात्य मतलब एक तरीके से पश्चिमी को कहते हैं, ठीक है, या कह सकते हैं कि पश्चिम दिशा से संबंधित, पश्चिम दिशा से संबंधित जो भी चीजें पश्चिम दिशा से संबंधित रहेंगी उसे हम क्या कहते हैं? पाश्चात्य कहते हैं, ठीक है। आज तक आ, हम लोग एक चीज सुनते आ रहे हैं कि पाश्चात्य सभ्यता, ठीक है, वेस्टर्न कल्चर जिसको हम बोलते हैं, पाश्चात्य सभ्यता, ठीक है। तो जो कह सकते हैं कि हमारे भारत के पश्चिम में जो देश हैं उनको हम पाश्चात्य देश कहते हैं, ठीक है। तो यही पूछा गया है कि पाश्चात्य का विलोम क्या होगा। तो देखिए पश्चिमी मतलब भी पश्चिम दिशा से ही है, पश्चिमी भी ये पश्चिम दिशा से ही है, तद्भव शब्द है। पश्चिम मतलब भी पीछे ही होता है, पश्चिम दिशा से ये भी संबंधित है। लेकिन अगर आप डी वाला आंसर देखेंगे तो डी वाला इसका आंसर सही होगा, पौर्वार्त्य, ठीक है, पौर्वार्त्य कह सकते हैं। इसके और भी आपको हम बता दे रहे हैं विलोम, ठीक है, पाश्चात्य के और भी विलोम आप लिख लीजिए। पूर्वी भी हो सकता है, ठीक है, पूर्वी भी हो सकता है, पूर्वोर्य भी हो सकता है, ठीक। तो इस तरीके से दो तीन ऑप्शन आप और भी लिख लीजिए, दो तीन चीजें और याद रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित, सॉरी लिखा है माँ ने बच्चे को नहलाया, ठीक है, माँ ने बच्चे को नहलाया और स्कूल भेजा, माँ ने बच्चे को नहलाया और स्कूल भेजा। देखिए यहाँ पर एक आप सेंटेंस को आप पढ़ रहे होंगे तो यहाँ पे आपको एक उपवाक्य मिल रहा होगा, ठीक है। क्या मिल रहा है? उपवाक्य मिल रहा है, यानी कि किसी भी एक माध्यम से जो जोड़ा रहता है, जोड़ने के जो कह सकते हैं कि जो जोड़ता है उसके बाद का जो वाक्य होता है उसको हम उपवाक्य कहते हैं, ठीक है। ये कौन से माध्यम से जोड़ा है? तो इसको हम कहते हैं समुच्चय बोधक। क्या कहते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय, ठीक है। अव्यय आप पढ़े होंगे तो उसमें एक आता है समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक अव्यय किसे कहते हैं? तो इसमें हम कुछ आपको एग्जाम्पल बता दे रहे हैं। जैसे आप एक तो और हो गया, दूसरा इसलिए, इसलिए या तथा परंतु किंतु, ठीक है। तो इस तरीके से जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं, इसमें और भी आपको मिल जाएगा, जैसे नहीं तो, अथवा, व, पर, ठीक है, ये सारे क्या हो जाएंगे, समुच्चय बोधक अव्यय हो जाते हैं। तो जो वाक्य, जो वाक्य किसी दूसरे उपवाक्य से, ठीक है, ये हमारा पहला मुख्य वाक्य हो जाएगा, ये उपवाक्य हो जाएगा, ठीक है। जो वाक्य किसी दूसरे उपवाक्य से समुच्चय बोधक अव्यय के माध्यम से जुड़े होते हैं, ठीक है, इस सेंटेंस को आप समझने की कोशिश करिएगा कि देखिए अगर आप इसको अलग कर दीजिए ना, ये पहले वाले लिखे हुए सेंटेंस को इतना अलग कर दीजिए आप, माँ ने बच्चे को नहलाया, तो ये आपको पूरा लगेगा, ये पूरा सेंटेंस आप यहाँ पे फुल स्टॉप लगाइए, ये आपको पूरा लगेगा। लेकिन आप दूसरा सेंटेंस पढ़िए, स्कूल भेजा, ठीक है, स्कूल भेजा, ये आपको सेंटेंस कभी भी पूरा नहीं लगेगा, तो ये उपवाक्य है। तो जो वाक्य किसी दूसरे उपवाक्य से, ठीक है, बीच में समुच्चय बोधक होने से जुड़ा हो, ठीक है, किसके होने से जुड़ा हो, समुच्चय बोधक के होने से जुड़ा हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं संयुक्त वाक्य। क्या कहते हैं, इसको कहते हैं संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य। तो इसमें से आप ऑप्शन खोज लीजिए, हमको पहला ही ऑप्शन मिल गया, तो हमारा ए वाला इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वनाम के भेद, ठीक है, सर्वनाम के भेद हमको बताने हैं, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं। तो अभी हम आगे ही जब स्टार्ट कर रहे थे तो जो पहला ही क्वेश्चन था उसमें हम आप लोग को बताएं कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, लेकिन थोड़ा और हम देख लेते हैं। सर्वनाम किसे कहते हैं वो तो हम जान लिए। तो सर्वनाम के अगर हम भेद देखें ना, तो सर्वनाम के टोटल छह भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। नाम इसका आप जान सकते हैं, जिसमें पहला क्या होता है, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा क्या होता है, निश्चयवाचक, निश्चयवाचक। फिर अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक। चौथा क्या होता है, चौथा आपको मिल जाएगा संबंधवाचक, संबंधवाचक। फिर पांचवा आपको मिल जाएगा प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक।
छठा मिल जाएगा आपको निजवाचक, ठीक है? निजवाचक निजवाचक से ही रिलेटेड हमारा पहला क्वेश्चन था, ठीक है? तो ये सर्वनाम के छह भेद हो गए। तो इस तरीके से जो हमारा ये क्वेश्चन है उसका आंसर डी सही होगा। आपको नीचे लिखा दिख रहा होगा कि ऑप्शन नंबर डी में सिक्स लिखे हुए हैं, ठीक है? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में शब्दों का एक विकल्प, ठीक है, एक समूह मोटे अक्षरों में लिखा गया है, ठीक है। आप देख रहे हैं कि एक मोटे अक्षर में लिखा गया है, तो इस विकल्प को हम बता दे रहे हैं क्या पढ़ना पढ़ना है उसको। लिखा गया है कि इस विकल्प में देखिए अगर कोई त्रुटि हो तो उसको आप त्रुटि को सही करिए, अगर संशोधन नहीं करना है तो डी वाला आंसर आप सही करेंगे, ठीक है। तो आप इस सेंटेंस को पढ़िए। सेंटेंस लिखा है मामा जी मुझे कुछ रुपए दे गए, ठीक है, मामा जी मुझे कुछ रुपए दे गए, ठीक। अब आप बताइए, आप कारक चिन्ह जानते हैं? कारक चिन्ह, कारक चिन्ह क्या होता है? तो कारक चिन्ह होता है जो हमें एक तरीके से कह सकते हैं शब्दों को, वाक्यों को जोड़ने में मदद करता है, ठीक है, एक संबंध को दर्शाने में मदद करता है, हम ये कह सकते हैं, जिनको हम विभक्ति भी कहते हैं, ठीक है, जिसमें आप लोग कर्ता पढ़े होंगे तो कर्ता में ने आया है, कर्म को, करण से, ऐसे करके आप पढ़ते होंगे, ठीक है। तो आप इस सेंटेंस को अगर ऐसे लिखें, मामा जी ने, मामा जी ने मुझे कुछ रुपए, कुछ रुपए दिए, ठीक है, कुछ रुपए दिए। तो आप कंपैरिजन करिए, क्या आपको ये सेंटेंस पढ़ने में अच्छा लग रहा है या दूसरा वाला? मामा जी मुझे कुछ रुपए दिए, माम, और दूसरा सेंटेंस क्या लिखा है, मामा जी ने मुझे कुछ रुपए दिए, ठीक है। यहाँ पर अगर हम एक कारक चिन्ह लगा दें ने, मामा जी के बाद हमने अगर एक कारक चिन्ह लगा दिया ने, तो ये सेंटेंस जो होगा वो पहले के कंपैरिजन में ज्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। तो इसमें संशोधन की आवश्यकता है, जिसमें हमारा आंसर क्या सही हो जाएगा, आंसर सी सही हो जाएगा, जिसमें लिखा हुआ है ने मुझे कुछ, ठीक है, तो ने हमें जोड़ना है, बाकी तो लिखा हुआ है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, राह खर्च, राह खर्च शब्द में कौन सा समास है? राह खर्च शब्द में कौन सा समास है? ठीक, आप लोग समास पढ़े होंगे, समास क्या होता है? तो समास का जो शाब्दिक अर्थ होता है ना, वो होता है संक्षिप्तीकरण। क्या होता है? संक्षिप्तीकरण। संक्षिप्तीकरण किसे कहते हैं? संक्षिप्तीकरण मतलब होता है छोटा करना। क्या होता है? छोटा करना। अब आप कोई शब्द को आप बड़ा लिखिए, ठीक है, आप उसको शॉर्ट फॉर्म में अगर बोलेंगे तो वो जो होता है सेंटेंस जो होता है वो थोड़ा ज्यादा अट्रैक्टिव आपको लगेगा और साथ में आपका स्किल भी पता चल जाएगा कि आप कितना ग्रामर जानते हैं, ठीक है।
तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने कह सकते हैं कि ग्रामर को मज़बूत करें और उनका यूज़ आप अपने सेंटेंसेस में करें। क्योंकि ग्रामर ही एक ऐसा मेथड है, अगर हम साहित्य देखें या फिर कोई लैंग्वेज देखें तो ग्रामर ही एक तरीका होता है जो हमें बताता है कि हमने कितना पढ़ा लिखा है या कह सकते हैं कि कितना हमारा स्किल है बोलने में। ठीक है, जब भाषा कौशल का विकास आप लोग पढ़ते होंगे तो पता होगा कि चार उसमें भाषा कौशल का होता है। ठीक है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ठीक है, तो बोलने को सब बोलते हैं, लेकिन जब आप अच्छे से मतलब जो भी आप चीज़ पढ़े हैं उनका यूज़ करके, आप ग्रामर का यूज़ करके थोड़ा बेहतर ढंग से बोलेंगे तो वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। ठीक है, तो समास में हम देखते हैं राह खर्च, इस बहुव्रीहि समास क्या होता है कि बहुव्रीहि समास में कोई तीसरा अर्थ हमें मिलता है। ठीक, तत्पुरुष समास में क्या होता है, देखिए तत्पुरुष समास आप जब पढ़ेंगे तो तत्पुरुष समास में भी आपको कारक चिन्ह मिलते हैं। ठीक है, क्या मिलते हैं? कारक चिन्ह मिलते हैं। कारक चिन्ह में कर्ता को छोड़ करके कर्म करण ऐसे करके मिलते जाएँगे। ठीक है, तो राह खर्च को अगर आप तोड़ेंगे तो मिलेगा राह के लिए, राह के लिए खर्च, राह के लिए खर्च। ठीक है, के लिए यहाँ पर आ रहा है जो हमें संबंध को दर्शा रहा है। ठीक है, जब आप पढ़ते हैं कारक चिन्ह में तो एक संबंध कारक आता है। ठीक है, तो इसमें के लिए क्या दर्शा रहा है कि ये कारक चिन्ह से रिलेटेड है। तो कारक चिन्ह के जितने भी आ, कह सकते हैं कि जितनी भी विभक्तियाँ होती हैं वो तत्पुरुष समास के अंतर्गत आती है। तो इस तरीके से हमारा बी वाला आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, अव्ययी भाव में क्या होता है कि पहला पद अव्यय होता है। जैसे हम बोल दें, एक आप याद इस तरह से कर सकते हैं कि यथाशक्ति आप लिख लीजिए। ठीक है, यथाशक्ति, यथाशक्ति, तो यथा क्या हो जाएगा, यथा होता है अव्यय। ठीक है, अव्यय ये किसी भी सेंटेंस, किसी भी शब्द में आप जोड़ेंगे तो ये परिवर्तित नहीं होगा। ठीक है, ये परिवर्तित नहीं होगा। और यथा का मतलब होता है के अनुसार, क्या होता है, के अनुसार। ठीक है, के अनुसार। ठीक है, यथा का क्या शाब्दिक अर्थ होता है, के अनुसार। और अव्यय का मतलब ही होता है कि जो खर्च ना हो। आप लोग पढ़ते हैं व्यय, व्यय मतलब क्या होता है, खर्च होता है, और अव्यय मतलब क्या होता है कि जो खर्च ना हो। ठीक है, और कर्मधारय समास में क्या होता है कि ये किसी ना किसी की विशेषता बताता है। ठीक है, विशेषता बताता है। जैसे आप लोग पढ़े होंगे पीताम्बर, ठीक है, पीताम्बर, तो अगर हम कर्मधारय समास में इसको रिलेट करें तो पीत मतलब पीला हो गया और अंबर मतलब कपड़ा भी होता है और अंबर मतलब आकाश भी होता है। ठीक है, तो पीला कपड़ा या पीला आकाश यानी कि वो कपड़े की और आकाश की क्या करेगा, विशेषता बताएगा, तो वो कर्मधारय समास होगा। लेकिन राह खर्च में कौन सा समास होगा, राह खर्च में आपका बी वाला आंसर सही होगा, तत्पुरुष समास। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का फिर हमारा अगला क्वेश्चन सर्वनाम से ही रिलेटेड है। क्वेश्चन है, क्या शब्द में कौन सा सर्वनाम है? क्या शब्द में कौन सा सर्वनाम है? ठीक है, देखिए अभी आप लोग को जब हम सर्वनाम बताए हैं तभी बताए हैं कि प्रश्नवाचक में क्या होता है कि हम प्रश्नवाचक शब्दों का प्रयोग करते हैं, क्या, कैसे, कौन, ठीक है, कौन, कब, इन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं और साथ में हम क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, ठीक है। तो जिसमें भी, जिस सेंटेंस में आपको इस तरह के शब्द मिल जाएँगे और पूछ ले कौन सा सर्वनाम है, तो हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा अगला और लास्ट क्वेश्चन है कि मुख्य द्वार के खुलने के आधार पर, ठीक है, मुख्य द्वार के खुलने के आधार पर उ किस प्रकार का स्वर है, उ किस प्रकार का स्वर है। तो देखिए मुख्य द्वार खुलने के आधार पर हम स्वरों को चार भाग में बांटते हैं, संवृत, अर्ध संवृत, अर्धविवृत और विवृत, ठीक है। ये चार होते हैं हमारे मुख्य आधार, मुख खुलने के आधार पे, ठीक। तो हम देखते हैं कि पहले संवृत स्वर किसे कहते हैं, ठीक है। संवृत स्वर, तो संवृत स्वर में क्या क्या आता है? संवृत स्वर में आता है ई, ई, उ, उ, ठीक है, ई, ई, उ, उ। बहुत सारे लोग इसको छोटी और बड़ी ई पढ़ते हैं, जो कि गलत है। इसको उच्चारण के आधार पे हम बोलते हैं। छोटी ई मतलब नहीं होता है, जिसके ऊपर हम कह सकते हैं कि इस तरह से ना लगा हो, उसका उच्चारण हम झटके में करते हैं, ठीक है। और जिसके ऊपर ये एक तरीके से रेफ टाइप का लगा होता है, इसको हम बड़ी कह सकते हैं, लेकिन जनरली नहीं बोलता जाता है। जो ये इसका उच्चारण होगा वो थोड़ा खींच के होता है, ठीक है। तो ये हो गया संवृत स्वर। अब देखते हैं अर्ध संवृत क्या होता है। तो अर्ध संवृत में आता है ए और ओ, ठीक। इसके बाद अर्ध संवृत के बाद आ जाएगा अर्धविवृत। तो अर्धविवृत में क्या क्या आते हैं? अर्धविवृत में आते हैं ए, अ, ओ और एक तरीके से कह सकते हैं कि ये आप याद रखेंगे, जो अर्धचंद्र का हम प्रयोग करते हैं उसको भी रखा जाता है। कोई आप विशेष कोई जरूरी नहीं है कि आप इसको याद रखें, बाकी ये तीनों याद रख सकते हैं, ठीक। और लास्ट में हमारा क्या है? लास्ट में विवृत है। तो विवृत किसमें आता है? विवृत में आता है आ और ए, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे ये नहीं होगा, यहाँ पे ये वाला अर्धविवृत में होगा, ठीक है। अर्धविवृत में आप ये याद रखेंगे।
ठीक है? तो देखिए हमसे ऊ के बारे में पूछा गया था, ऊ को हम कहाँ रखे हैं? ऊ को संवृत स्वर में रखे हैं। <clears throat> तो हमारा ये वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है? समृद्ध स्वर हमारा सही हो जाएगा, ऊ वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है? तो इस तरीके से आज का वीडियो क्लोज होता है। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you guys.